नमस्कार, मैं निशांत भास्कर, आप देख रहे हैं The Daily Tide. आज हम जानेंगे देश में क्या सियासी समीकरण चल रहे हैं। जहाँ एक ओर नीतीश कुमार, केसीआर, ममता बनर्जी, शरद पवार जैसे बड़े नेता विपक्षी दलों को एकजुट करने में लगे हुए हैं, वहीं मायावती, जगन मोहन रेड्डी, नवीन पटनायक और ओवैसी इन सबसे दूरी बनाए हुए हैं। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि आखिर क्यों मायावती, ओवैसी, जगन मोहन रेड्डी और नवीन पटनायक जैसे नेताओं ने एकजुट विपक्ष से खुद को अलग कर रखा है? क्यों ये दल एकजुट विपक्ष का हिस्सा नहीं बन रहे हैं? आइए समझते हैं सियासी समीकरण। पिछले कुछ दिनों से विपक्षी एकता को लेकर कई खबरें आ चुकी हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इसके लिए विपक्ष के कई नेताओं से मिल चुके हैं। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव भी इस तरह के प्रयासों में लगे हुए हैं। एनसीपी प्रमुख शरद पवार भी पर्दे के पीछे से सक्रिय बताए जाते हैं। इन सब के बीच बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख मायावती, एआईएमएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी, वाईएसआर कांग्रेस के चीफ और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी, उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक कहीं चर्चा में ही नहीं है। ऐसा लग रहा है कि एकजुट विपक्ष के दायरे से इन नेताओं ने दूरी बना ली है। आखिर मायावती ने क्यों दूरी बनाई, आइए जानते हैं। बहुजन समाजवादी पार्टी की स्थिति पिछले कुछ सालों में काफी खराब बनी हुई है। ऐसे में मायावती सबसे पहले अपनी पार्टी को ही एकजुट करने में जुटी हुई हैं। नए सिरे से वह पार्टी के गठन और विस्तार पर काम कर रही हैं। मायावती जानती हैं कि अगर बिना खुद मजबूत हुए वह विपक्ष के साथ जाती हैं तो आने वाले समय में उन्हें इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है। मजबूत पार्टियाँ अपने हिसाब से ही सारे फैसले करेंगी और मायावती को उससे मानना पड़ेगा। इसलिए मायावती अभी विपक्ष में शामिल होने की बजाय अपने पार्टी पर फोकस कर रही हैं। दूसरा कारण यह भी है कि मायावती ने लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन किया था, तब उन्हें इसका ज्यादा फायदा देखने को नहीं मिला और हाल ही के विधानसभा चुनाव में भी उन्हें एक सीट मिली बस। अब बात करते हैं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाईएसआर कांग्रेस के प्रमुख जगन मोहन रेड्डी की। वह भी एकजुट विपक्ष से दूर दिखाई पड़ रहे हैं। इसी तरह नवीन पटनायक भी विपक्ष से दूरी बनाए हुए हैं, क्योंकि रेड्डी और पटनायक ने राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव में एनडीए का साथ दिया था और दोनों के व्यक्तिगत संबंध प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी काफी अच्छे हैं। ऐसे में यह कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में दोनों विपक्ष से दूरी बनाकर ही रखें और दोनों ही राज्यों में 2024 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। दोनों की स्थिति अपने अपने राज्य में काफी मजबूत है, इसलिए दोनों नहीं चाहते कि विपक्ष में शामिल होकर राज्य के चुनाव में सीटों का बंटवारा कर दें। इसलिए फिलहाल रेड्डी और पटनायक अलग रहकर ही राजनीति करना चाहते हैं और वेट एंड वॉच की भूमिका में रहना चाहते हैं। जब जरूरत पड़े तो वो लोग किंग मेकर की भूमिका में आ सकते हैं।
और असदुद्दीन ओवैसी का भी यही हाल है। उन्हें भी सत्ता पक्ष से तो कोई पूछ नहीं रहा, क्योंकि वो तो बीजेपी की विरोध की राजनीति करते हैं और विपक्षी मोर्चे से भी उन्हें कहीं भाव नहीं दिया जा रहा है। इसलिए ओवैसी बौखला गए हैं। उनका कहना यह है कि वो अकेले ही अपनी राजनीति करेंगे और आने वाले दिनों में जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वो अपना असर दिखाएँगे। तो आज के चर्चा में इतना ही। आने वाले दिनों में और भी खबरें होंगी, और भी चर्चा हम लोग करेंगे। ऐसे ही अन्य पॉजिटिव खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए हमारे साथ The Daily Tide. नमस्कार।